nitin gadkari को tejashwi yyadav मंच पर देखते हैं, उसके बाद उनकी तारीफ में कसीदे पढ़ने लगते हैं। वे कहानी बताते हैं कि जब पहली बार हम उप मुख्यमंत्री बने थे तब कैसे मैं नितिन गडकरी के पास गया और नितिन गडकरी ने हर एक मांग को मान लिया। नितिन गडकरी मंच पर मुस्कुराते हैं, वे चाय पीते हैं और तेजस्वी यादव इधर इनकी तारीफ में कसीदे पढ़ते जाते हैं। तेजस्वी यादव कहते हैं कि चाहे पार्टी जो भी हो, चाहे विचारधारा जो भी हो, लेकिन नितिन गडकरी एक अलग आदमी है, मतलब कि उनकी सोच प्रोग्रेसिव है, वो एक प्रोग्रेसिव सोच के नेता है। तेजस्वी यादव कहते हैं कि हमको तब तक कोई चिंता नहीं जब तक नितिन गडकरी मंत्री हैं, क्योंकि हमको पता है कि हम कुछ भी कहेंगे उसको नितिन गडकरी तुरंत मान लेंगे, हमारी हर एक मांग को वो तुरंत पूरा कर देंगे। और इसके बाद तेजस्वी यादव नितिन गडकरी से बिहार के लिए बहुत बड़ा उपहार भी मांग लेते हैं। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। यह वीडियो रैपिडो ऐप के द्वारा प्रायोजित है। अगर आप कॉलेज या ऑफिस जाते हैं और एक्स्ट्रा पॉकेट मनी कमाना चाहते हैं तो अपनी बाइक को रैपिडो ऐप के साथ लिंक कीजिए, कैप्टन बनिए और उसके बाद राइड शेयर करके एक्स्ट्रा कमाई कीजिए। आपको सारी की सारी प्रक्रिया अभी अपने स्क्रीन पर दिख रही होगी कि कैसे वहां पर जाकर के अपने आप को लिंक करना है। वहां पर जो डॉक्यूमेंट्स मांगे जाएं उनको अपलोड कीजिए और उन सारे डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करने के बाद से राइड शेयर करते हुए आप एक्स्ट्रा कमाई कर सकते हैं। तो अभी प्ले स्टोर खोलिए, वहां पर रैपिडो कैप्टन नाम का ऐप होगा, उसे डाउनलोड कीजिए और अगर और अधिक जानकारी चाहिए तो नीचे आपको एक नंबर दिख रहा होगा, उस पर कॉल करके आप बातचीत कर सकते हैं। अब हम लोग वापस लौटते हैं अपने खबर पर। दरअसल तेजस्वी यादव और नितिन गडकरी एक मंच पर पहुंचे थे। वहां पर तेजस्वी यादव नितिन गडकरी के बारे में खूब तारीफ करते हैं। वो कहते हैं कि भाजपा पार्टी से भले ही नितिन गडकरी आते हैं, भले ही उनकी पार्टी दूसरी है, भले ही उनकी विचारधारा दूसरी है, लेकिन नितिन गडकरी इंसान भी दूसरे हैं। मतलब कि नितिन गडकरी जो है वो प्रोग्रेसिव सोच के नेता है, विचारधारा से कोई मतलब नहीं, पार्टी से कोई मतलब नहीं। वो जानते हैं कि कैसे पार्टी से ऊपर उठकर, कैसे राज्य से ऊपर उठ करके सबके लिए बराबर विकास करना है। और तब तेजस्वी यादव बताते हैं कि जब हम पहली बार उप मुख्यमंत्री बने तब हम पथ निर्माण विभाग संभाल रहे थे, तब हमको नितिन गडकरी से मुलाकात करने का मौका मिला और हमने उनसे जाकर उस वक्त में कहा था कि आप बिहार के बारे में कुछ सोचिए। और तेजस्वी कहते हैं कि हमने जो भी मांगा नितिन गडकरी ने उसको पूरा कर दिया। वो एक उदाहरण देते हुए कहते हैं कि उस समय दो सौ करोड़ का सीआरएफ फंड होता था, हमने जाकर कहा कि इसको कुछ बढ़ा दीजिए और नितिन गडकरी ने इसको बढ़ा करके एक हजार करोड़ कर दिया। वे बताते हैं कि नितिन गडकरी कितने अच्छे आदमी हैं, कितने अच्छे इंसान हैं कि उनसे जाकर आप कुछ भी बातचीत कीजिए तब आपको पॉजिटिव रिस्पांस मिलता है।
जब तेजस्वी यादव ये सब कुछ कह रहे थे तब उसी मंच पर नितिन गडकरी के बगल में संजय जायसवाल बैठे थे। संजय जायसवाल सब कुछ देख रहे थे, सब चारों तरफ सब कुछ देखकर सब कुछ सुन रहे थे और तेजस्वी यादव वहीं पर नितिन गडकरी के बारे में उनकी तारीफ में कसीदे पढ़ते हुए चले जाते हैं। तेजस्वी यादव इसके बाद कहते हैं कि पूर्वांचल एक्सप्रेसवे जो है वो गोरखपुर होते हुए बक्सर तक आ चुका है, मतलब वो जुड़ चुका है। अब अगर इसको भागलपुर तक कर देंगे आप तब बहुत बड़ी सहूलियत होगी। और वे एक बड़ा उपहार, बड़ा गिफ्ट नितिन गडकरी से मांग लेते हैं और कहते हैं कि हमको तो कोई चिंता ही नहीं, क्योंकि हमको पता है कि जब तक नितिन गडकरी मंत्री हैं तब तक हम जो भी मांगेंगे वो तुरंत मिलेगा। और उसके बाद वो पूर्वांचल एक्सप्रेसवे का तेजस्वी यादव नितिन गडकरी से उपहार मांग लेते हैं। फिलहाल नितिन गडकरी तेजस्वी यादव एक मंच पर पहुंचते हैं। वहां पर तेजस्वी यादव कहते हैं कि हम सीखने के भूखे हैं, हमको काम सीखना है, हमको सीखना है कि कैसे काम करते हैं। और तब वो कहते हैं कि नितिन गडकरी के काम से हम सीखते हैं कि कैसे काम किया जाता है और कैसे काम करना है। फिलहाल तेजस्वी यादव नितिन गडकरी के बारे में खूब तारीफ कर रहे थे, उनके बारे में अच्छी अच्छी बातें कर रहे थे। वहां पर हर पार्टी का जो जो लोग थे वहां पर वो लोग ताली बजा रहे थे। और आपका इसके बारे में क्या ख्याल है कि नितिन गडकरी कैसे नेता हैं, उसे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। वीडियो शेयर कीजिएगा। कैमरे पीछे विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।